भाई बहुत बहुत मुबारक हो, बाज़ार ने इक्कीस पाँच सौ का लेवल काट लिया। इक्कीस पाँच सौ पाँच का आज हमारा लाइफ टाइम हाई रिकॉर्ड्स में दर्ज हो चुका है। यानी अब ये कहना चाहिए कि वो इक्कीस पाँच सौ ऑफिशियली कट गया। वैसे तो इक्कीस पाँच सौ पहले ही कट गया था, इक्कीस हज़ार चार सौ अट्ठानवे था, लेकिन वो ऑफिशियली नहीं कटा था, अब कट गया। मुझे क्या लग रहा है, बाज़ार में एक बड़ी तेज़ी, बड़ी गिरावट, क्या लग रहा है, आज इस बात का डिटेल में मैं खुलासा करूंगा। आज की वीडियो में मैंने अपने बात दिल की कही है, इसलिए साथ में Disclaimer भी दिया है कि भाई मैं नॉस्ट्रेडमस नहीं हूँ, मैं गलत भी हो सकता हूँ क्योंकि मैंने भविष्य नहीं देखा है। मेरे विचार हैं सब, गलत भी हो सकते हैं, आप अपने विचार अपने हिसाब से बनाइए। बाकी आपको डार्लिंग क्या लगता है, बाजार इस वक्त तेजी के माहौल में, मुझे कमेंट में लिखिएगा एक शब्द में सिर्फ, बाईस काटेगा, तेईस काटेगा, चौबीस काटेगा या पच्चीस काट देगा। मैं बात कर रहा हूं सन दो हज़ार चौबीस की। दो हज़ार चौबीस के अंत तक बाजार कौन सा पीक बनाएगा, मैं फिर पूछ रहा हूं आपसे, बाईस हजार, तेईस हजार, चौबीस हजार, पच्चीस हजार, कौन सा बनाएगा, कमेंट में लिख डालिए।
शेयर बाजार बहुत ही खतरनाक जगह है, यहाँ एक भूल ही फाइनेंशियल तबाही के लिए काफ़ी है। मैं केवल educational वीडियोस ही बनाता हूँ, मैं कोई बाय सेल recommendation नहीं देता हूँ। चर्चा किए गए स्टॉक उदाहरण के लिए हैं और खरीदने या बेचने की कोई recommendation नहीं है। मेरा ये मानना है कि शेयर बाजार में निवेश किसी के कहने पर नहीं करना चाहिए, बल्कि अपने रिस्क एपेटाइट और जानकारी के हिसाब से करना चाहिए। सदा याद रखें, जिसने ली टिप उसकी हुई डिप।
शेयर बाजार में निवेश जोखिमों के अधीन है। निवेश करने से पहले सभी संबंधित दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें। हाय गाइस, आपका स्वागत है आपके अपने show MKJ talks for investment in Hindi में। <laughs> कैसे हैं आप भाई? बाजार ने आज फिर नया लाइफ टाइम हाई बनाया और अब की बार कहते हैं ना एविडेंस के तौर पर इक्कीस हज़ार पाँच सौ का लेवल काट दिया। बाजार जो है इस वक्त अपने हिसाब से चल रहा है, हालांकि अंतर्राष्ट्रीय बाजार ठीक ठाक है, न्यूट्रल है, उसका प्रभाव पॉजिटिव सेंस में हमारे बाज़ारों पर पड़ता है, क्योंकि अगर अंतर्राष्ट्रीय बाजार बहुत नेगेटिव हो जाए तो डेफिनेटली मामला ख़राब हो जाता है। आज की वीडियो में बहुत खास चर्चा करने वाला हूं जिसमें मैं अपने विचार व्यक्त करूंगा कि भाई मुझे क्या लगता है बाजार के प्रति। पर Disclaimer पहले दे दूं, मैं नॉस्ट्रेडमस नहीं हूं जिसने फ्यूचर देखा है, इसके चलते मैं गलत भी हो सकता हूं। आज सारे बाजार, हम बात करें एशियाई बाजारों की, एक हांगकांग पॉइंट सिक्स एट परसेंट गिरा हुआ था, बाकी सारे बाजार मस्त मोला अच्छी हरियाली में बंद हुए हैं, जिसमें जापान का बाजार सवा परसेंट से ज़्यादा, ऑस्ट्रेलिया का बाजार एक परसेंट से हल्का कम तेजी के साथ बंद हुआ। अगर हम चलें यूरोप की तरफ तो यूरोप भी पूरी हरियाली है। एक स्विट्जरलैंड का एस एम आई इंडेक्स है जो ना के बराबर लाली में पॉइंट जीरो फोर परसेंट गिरा हुआ है, बाकी सब हरियाली में, हालांकि हरियाली थोड़ी थोड़ी है, <laughs> आधा परसेंट से कम की है। अब चलते हैं अमेरिका की तरफ, तो अमेरिका में आपका कनाडा की बात करें, ब्राज़ील की बात करें तो पौना प्रतिशत से ज़्यादा की बढ़त वहां देखने को मिल रही है और चारों के चारों इंडेक्स अपने यूएस के हरियाली में है और Dow Jones, S and P five hundred, Nasdaq तो पॉइंट थ्री फाइव परसेंट के लपेटे में हरे हैं, लेकिन जो स्मॉल कैप टू थाउजेंड है वो वन पॉइंट सिक्स परसेंट के आसपास बढ़ा हुआ है। यानी ओवरऑल बाजार का मूड माहौल, मतलब जितनी तारीफ की जाए उतना कम है, बहुत ही अच्छा मूड माहौल है। अब भारतीय बाजारों की बात करते हैं। देखिए मैं आपके पास आ गया हूँ। आज देखिए ग्रीड में काफ़ी गिरा गिरावट है, मार्केट मूड काफ़ी गिरा है, 75 से गिरकर 60.6364 आ गया है। यानी आज जो है हम एक्सट्रीम ग्रीड से ग्रीड में आ गए, ये अच्छी बात है, यानी बाजार थोड़ा सा हल्का सा ठंडा हुआ है। अब अगर आप अंतर्राष्ट्रीय इंडिकेटर देखेंगे तो यूएस डॉलर इंडेक्स हल्का सा गिरा है positive, crude Brent Brent crude oil हल्का सा गिरा है पॉजिटिव, रुपया वहीं का वही है पॉजिटिव, और हल्का सा आपका टेन ईयर ट्रेजरी यील्ड भी गिरी है। यानी अंतर्राष्ट्रीय संकेत सारे बेहतरीन, ज़बरदस्त, बहुत पॉजिटिव हैं। अब अगर हम बात करें किस तरह से हमारे देश में एफ आईज ने काम किया, एफ आईज थोड़ा सा इस वक्त जो है उल्ट पुलट वाला काम कर रहे हैं, कुछ समझ नहीं आ रहा क्या कर रहे हैं। आज कैश सेगमेंट में बड़ी बिकवाली और स्टॉक फ्यूचर में भी बिकवाली, हालांकि इंडेक्स फ्यूचर को उन्होंने खरीदा है, जिसके चलते अगर आप देखेंगे 601 करोड़ की कैश सेगमेंट में बिकवाली, बारह सौ चौरासी करोड़ की इंडेक्स फ्यूचर में खरीदारी, सात सौ सत्तासी करोड़ की स्टॉक फ्यूचर में बिकवाली, कुल मिला के 105 करोड़ की बिकवाली, जिसके चलते अगर आप डी आईज की बात करें तो 300 करोड़ से हल्की कम की नेट खरीदारी उन्होंने कैश सेगमेंट में करी है, जिसके चलते बड़े दिनों के बाद कैश सेगमेंट में आज बड़ी सी ठीक सी बिकवाली है। यानी बड़े दिनों बाद मैं देख रहा हूं 307 करोड़ की कैश सेगमेंट में नेट बिकवाली है। फिर भी बाजार बढ़ा है, यानी किसने माल खरीदा है? हमारे रिटेल निवेशकों ने माल खरीदा है। अब देखिए एफ आई की लॉन्ग स्टॉक इंडेक्स में तो बहुत पॉजिटिव हो चुकी है, 62.31, अब ये ऊपर की तरफ चली गई है, यानी अब इंडेक्स मतलब मैनेजमेंट हो सकता है जिसके चलते थोड़ा इसको और बढ़ा के रोका जाए, पर स्टॉक फ्यूचर इस वक्त जो है वो गुड है, रीजनेबली गुड है, मैं ये कहूँगा। अब देखिए nifty 50 की बात करूं, हल्का फुल्का हरियाली में बंद हुआ है, पॉइंट वन सिक्स परसेंट बढ़कर बंद हुआ है, ज़्यादा नहीं बढ़ा है, चौंतीस पॉइंट बढ़ा है। कल इक्कीस हज़ार चार सौ अट्ठारह पे बंद हुआ था, आज गैप अप ओपनिंग थी, लगभग साठ पॉइंट ऊपर खुलता है, खुलते ही नीचे की तरफ दौड़ता है और बॉटम बनाता है इक्कीस हज़ार तीन सौ सैंतीस का। ये जो बॉटम है कल की क्लोजिंग से अगर आप ध्यान से देखेंगे नीचे का बॉटम बनता है, फिर बाजार सारा दिन चढ़ता रहता है, चढ़ता रहता है, चढ़ता रहता है, अल्टीमेटली यहाँ एक पीक बनाता है इक्कीस हज़ार पाँच सौ पाँच का। मुबारक हो, बधाई हो, लख लख बधाइयाँ। अब बाजार ने एक नया हाई इक्कीस हज़ार पाँच सौ पाँच का बना लिया, फिर थोड़ा सा कूल डाउन करता है, ऊपर जाता है, कूल डाउन करता है, उसी के आसपास ही कहा जाएगा इक्कीस हज़ार चार सौ तिरपन पर बंद होता है। पॉइंट वन सिक्स परसेंट की बढ़त के साथ। आज जो कंट्रीब्यूटर्स थे Coal India, Nestle, NTPC, Tata consumer product, Cipla, Reliance, SBI, ये सारे शेयर्स जो है भाग रहे थे। अच्छा भागा तो आज Coal India, Adani port, Hero motor corp, SBI life, Wipro, Adani, UPL, Eicher Motors जो है गिरकर बंद हुए। हालांकि गिरावट मैक्सिमम अदानी पोर्ट में थी 1.86% की, बाकी शेयर्स तो बढ़त जो है वो रिलेटिवली ज़्यादा थी। तो आज देखेंगे तीन दिन से बाजार उसी लेवल पे कंसोलिडेट कर रहा है, जिसके चलते थोड़ा आरएसआई ठंडा होने की कोशिश कर रहा है। एमएसीडी चार्ट पे बुलिश क्रॉसओवर दो दिन से लगातार हरे लाल हिस्टोग्राम दिखा रहा है, जिसका मतलब वो कमजोर मध्यम पड़ रहा है, लेकिन अभी बाजार में ओवरऑल कहानी ठीक है। अब देखो मैं आपको बताता हूँ, बाजार जिस तरह से भागा है ना, बाजार में फुल टॉस गर्माहट है। बाजार में सारे ऐसे फैक्टर्स इस वक्त एग्जिस्ट करते हैं जो बाजार को 22, साढ़े बाईस, तेईस, साढ़े तेईस, चौबीस तक के लेवल पर ले जा सकते हैं। मेरी बात नोट कर लीजिए आप, ऐसा मुझे लगता है मैं गलत भी हो सकता हूँ। फैक्टर्स पहले से जीएसटी कलेक्शन लगातार तेजी से बढ़ रहा है, एडवांस टैक्स का कलेक्शन में मैं ध्यान नहीं एग्जैक्ट अराउंड 20% के आसपास ज़्यादा इस बार कलेक्ट हुआ है। यानी जब लोगों की आमदनियाँ बढ़ रही हैं, धंधा ज़्यादा हो रहा है, तो इसका मतलब क्या है, इकॉनमी फुल स्ट्रॉन्ग मोड में, और इंटरेस्ट रेट लगता है पीक आउट कर चुके हैं, इन्फ्लेशन पे भी काबू आता हुआ नजर आ रहा है, जिसके चलते बाजार में सारे फैक्टर्स इस बात को बता रहे हैं कि बाजार एक बड़ी तेजी दिखा सकता है 2024 में। ऊपर से इलेक्शन है, इलेक्शन का मैं रिकॉर्ड स्टडी कर रहा था, जब मैं देख रहा था कई चीज़ों पे बातें सुन रहा था लोगों की, देख रहा था। इलेक्शन के दौरान ऐसा देखा गया कि बाजार ज़्यादातर प्रोबेबिलिटी हायर साइड पे ये होती है कि बाजार आउट परफॉर्म करता है। 20 से 30% तक की तेजी इलेक्शन के विद इन वन ईयर, यानी पीछे और आगे मिला लीजिए छः छः महीने, तेजी दिखा पाता है। अब ये सब फैक्टर्स हैं, लेकिन देखो शेयर बाजार में ना कुछ भी रिपीट नहीं होता है, मतलब किसी पास्ट को आप बेस लेके नहीं चल सकते हैं, क्योंकि शेयर बाजार चौंकाता है। लेकिन ये बातें तो एग्जिस्ट करती हैं कि भाई जब इलेक्शन होते हैं बाजार अच्छा परफॉर्म कर जाता है, गिर भी जाता है बीच में, ऐसा नहीं कि बढ़ता ही है सिर्फ, बीच में झटके देता है, डराता भी है, अभी वो डरत नज़र नहीं आई है। तो इस राउंड में मुझे ऐसा लगता है बाजार अट्ठारह हज़ार का पच्चीस परसेंट ले लीजिए आप, साढ़े चार हज़ार, अट्ठारह में नहीं, अट्ठारह नहीं, उन्नीस के आसपास था ना बाजार, हाँ उन्नीस हज़ार का लीजिए, उन्नीस हज़ार पच्चीस तीस परसेंट ले लीजिए, हो गया पाँच हज़ार पर, यानी चौबीस हज़ार तक मेरे हिसाब से बाजार जा सकता है, चौबीस साढ़े चौबीस तक। लेकिन बीच में बड़े झटके भी दे सकता है, आपको डरा भी सकता है और जो ट्रेडर्स हैं उनको नुकसान भी पहुंचा सकता है। तो समझदारी से काम करना है। अब इंडिया में बात कर रहा हूँ इंडेक्स की, पर स्टॉक वाइज स्टॉक में तो अलग तरह का मूवमेंट होता है, ऊपर के रेटों में फंसा के छोड़ भी देते हैं कई बार काफ़ी समय तक। मुझे याद है मैं हीरो मोटर में फंस गया था ऊपर के रेटों में, काफ़ी समय तक बाहर ही नहीं निकल पाया। अब जाके हीरो मोटर में अच्छे प्रॉफिट में आया हूँ। फार्मा सेक्टर में फंस गया था, डेढ़ साल वेट करना पड़ गया। तो यानी ये सब भी हमें ख्याल रखने कि हम बहुत ज़्यादा ऊपर के रेट में ना फंस जाए।
बड़ा सारी कहानी समझा दी है, अपनी फीलिंग बता दी है विद Disclaimer कि भैया मैं नॉस्ट्रेडामस तो हूँ नहीं, गलत भी हो सकता हूँ। बाकी अब जिसने जो काम करना है वो तो अपने रिस्क एपेटाइट के हिसाब से करना है ना, ओवर ट्रेड नहीं करना चाहिए। अब मैं इतना बुलिश हूँ लेकिन मैं ओवर ट्रेड नहीं कर रहा हूँ। मन तो बहुत करता है कई बार ओवर ट्रेड कर लूँ यार, खरीद लूँ सौ डेढ़ सौ दो सौ ढाई सौ फ्यूचर देखी जाएगी इस बार, आर या पार। फिर सर आप पार की जगह आर हो गए तो मुश्किल हो जाएगी ना, इसलिए मैं डरता हूँ। फिर मैं अपने को समझाता रहे मनोज क्या करेगा, ठीक चल रहा है ना, बढ़िया है, तीन रुपये कमा चुका है लगभग, चार रुपये से ऊपर का प्रॉफिट दिख रहा है अनरियलाइज, सात रुपये से के आसपास का प्रॉफिट है, क्या सारे प्रॉफिट संसार के तूने इसी जन्म में लेने हैं क्या? फिर मैं अपने को शांत कर लेता हूँ, शांत हो जाता हूँ, क्या करें, शांति में जो मज़ा है ना किसी चीज़ में नहीं है। अब इक्कीस हज़ार चार सौ तिरपन में बाजार बंद हुआ। अब जरा गोल मटोल बात देखिए, इक्कीस हज़ार पाँच सौ पे आ जाइए, इक्कीस हज़ार चार सौ पे आ जाइए, अब बहुत चक्के रह जाएंगे। इक्कीस चार सौ पे पुट राइटिंग ज़बरदस्त है, इक्कीस पाँच सौ पे पुट राइटिंग बड़ी है, पर यहाँ कॉल राइटिंग ज़बरदस्त है। तो यानी ये टग ऑफ वॉर है। पुट राइटर्स को देख के लग रहा है बाजार इक्कीस चार सौ के नीचे नहीं जाएगा परसों तक, कॉल राइटर्स को देख के लग रहा है बाजार इक्कीस पाँच सौ के ऊपर नहीं जाएगा परसों तक। लेकिन अब राइटर्स या को call writer, put writer, operator क्या है इसमें, अब वो तो हमें पता नहीं। यानी अभी तो स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस नज़र आ रहा है इक्कीस चार सौ का नीचे और इक्कीस पाँच सौ का ऊपर, पर इसको बदलते देर नहीं लगती। ऑपरेटर जो है घुंगी मारता है ना तो सब बदल जाता है। मंथली वाला शांत है। अब मंथली वाले पे अगर आप देखेंगे इक्कीस हज़ार पे पुट राइटर्स बैठे हुए हैं और इक्कीस पाँच सौ पे कॉल राइटर्स बैठे हुए हैं। इक्कीस पाँच सौ का वही लेवल है जो अभी इंडेक्स है। यानी अभी का डाटा हल्का फुल्का यही बता रहा है कि इक्कीस पाँच सौ के ऊपर बाजार बढ़ तो सकता है, पर वो धीरे धीरे तकलीफ से बढ़ेगा मंथली पॉइंट ऑफ व्यू से। अब वीकली में क्या कांड होता है वो तो तभी पता चलेगा। अब देखिए बिल्कुल न्यूट्रल सा हो गया पीसीआर। मंथली वाला तो हल्का सा गिरा, देखिए आप मंथली वाला ना हल्का सा गिरा अगर आप देखेंगे, पर वीकली वाला बिल्कुल न्यूट्रल हो गया। यानी वीकली वाला में कोई संकेत नहीं दे रहा, कहता कहीं भी निकल जाऊंगा, क्या कह रहा है, मैं कहीं भी निकल जाऊंगा। वो गाना नहीं, इतना न मुझसे तू प्यार जता कि मैं एक पागल आवारा, या मैं ऊपर जाऊंगा रे या नीचे तुझे मरवा दूंगा। <laughs> तो इस वक्त जो है ना आपका nifty इस तरह से बना था, ऊपर जाऊंगा या नीचे मरवा दूंगा। तो भैया तुम सावधानी से चलो। तो ये nifty बिल्कुल इशारा क्लू ही नहीं दे रहा, कह रहा इतना न मुझ पे तू विश्वास कर, मैं बड़ा खतरनाक बन गया रे। अब देखो जहां हमारा nifty 50 हल्की सी हरियाली बंद हुआ, nifty बैंक बिल्कुल फ्लैट, कल इसकी एक्सपायरी है, आज फ्लैट है। सैंतालीस हज़ार आठ सौ सड़सठ की क्लोजिंग थी, आज अच्छी खासी अस्सी पॉइंट की गैप अप ओपनिंग, खट से नीचे गया, सैंतालीस हज़ार चार सौ छियालीस का बॉटम बनाया कल के मुकाबले नीचे, और फिर बढ़ता रहा बढ़ता रहा बढ़ता रहा, यहाँ वही पीक बनाया अड़तालीस हज़ार के ऊपर का। आज इसने लाइफ टाइम हाई नहीं बनाया और लाइफ टाइम हमसे थोड़ा सा पीछे है, फिर हल्का सा ठंडा हो गया, अड़तालीस हज़ार नीचे की क्लोजिंग देता है ना के बराबर बढ़ के। अब देखो एस बी आई में भाई साहब बड़ा ज़बरदस्त कह रहे हैं ब्रेकआउट आ गया।
अब x I x B I तो बहुत गर्म हो चुका है, छः सौ पचपन, सौ डेढ़ सौ रुपये घुमा करता था कभी। Axis bank, bank of Baroda, IndusInd bank, Federal, I D F C first, सब इस वक्त तेज है। गिरने वालों में आप देखेंगे दिग्गज बैंक थे, I C I C I bank, H D F C, यानी इतने दिग्गज बैंक, ये कोटक भी जोड़ लो, ये गिरे हुए थे, फिर भी इंडेक्स फ्लैट बंद हुआ है। यानी बाकी शेयरों का बड़ा भारी कंट्रीब्यूशन था तेजी का। गिरावट एयू स्मॉल फाइनेंस और बंधन बैंक में थी जो थोड़ी बड़ी देखने को मिली। अब ये भी देखिए यहाँ पर कंसोलिडेट कर रहा है लगभग चार दिन से, और इसका तो आर एस आई रीजनेबल भी हो गया, मतलब ओवरसोल्ड तो नहीं रहा, ओवरबॉट तो रहा नहीं ना, अस्सी के ऊपर होता है एक्सट्रीम ओवरबॉट, ओवरबॉट तो अभी भी है, सत्तर से अस्सी के बीच ओवरबॉट होता है, अस्सी के ऊपर एक्सट्रीम ओवरबॉट होता है, तो एक्सट्रीम ठंडा हो गया, थोड़ा सा नरम हो गया ये कह सकते हैं। और इसकी अगर आप ऑप्शन चेन एनालिसिस देखेंगे तो इसमें देखिए पुट राइटर्स का हौसला बढ़ा है, जो कल सैंतालीस हज़ार पे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट लेके बैठे थे, आज सैंतालीस आठ सौ पर जहाँ क्लोजिंग हुई है उससे हल्के नीचे पे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बना लिए। इनको लग रहा है कल गर्मी तेज रहेगी, और इसके आगे थोड़ा सा आगे दो सौ पॉइंट पर कॉल राइटर्स दबा के बैठे हुए हैं। हालांकि कॉल राइटर्स सैंतालीस आठ सौ पे भी हल्के बढ़े पर पुट राइटर्स के मुकाबले कम है। अब कल बड़ा तमाशा होना चाहिए शेयरों में, मुझे लगता है कल एक बड़ी वॉलेटिलिटी देखने को मिलनी चाहिए। बाकी यार पता कुछ नहीं चलता ना ऑपरेटर ने किया क्या। अगर तो ऑपरेटर ने किया है सेलिंग सब तरह की, तो वॉलेटिलिटी नहीं, हल्का फुल्का हिला के ख़त्म कर देगा। और अगर बाइंग किया तो उस तरफ बाजार को खींच जाएगा, मतलब अगर पुट बाय किया तो बाजार को मार देगा सौ दो सौ तीन सौ पॉइंट, और कॉल बाय किए तो खींच देगा सौ दो सौ तीन सौ पॉइंट। तो कल कल का ही पता चलेगा। अब इसका पीसीआर देखिए, वीकली वाला तो थोड़ा डाउन ही है, पॉइंट एट नाइन है, और मंथली वाला बिल्कुल न्यूट्रल ही है, एक के लपेटे में। अब मैंने आज कुछ नहीं किया, मैंने देखा यार मेरे पास आठ सौ शेयर पड़े थे इसके जुबिलेंट फूड के, इसका फ्यूचर दस रुपये नीचे ट्रेड कर रहा था, मैंने इसके आठ सौ शेयर बेचे और साढ़े बारह सौ के फ्यूचर खरीद लिए। मैंने कहा ठीक है, अब थे ही आठ सौ शेयर सारे बेच दिए, वो फ्यूचर खरीद लिए, जिसके चलते मुझे पचहत्तर हज़ार का प्रॉफिट हुआ। आज काम मैंने काफ़ी किया, एक तो फ्यूचर कॉल स्ट्रेटजी बनाई, बड़े दिनों से एक शेयर में देख रहा था, मेरी निगाहें गड़ी थी वहाँ जहाँ मैंने फ्यूचर कॉल लगाई, आज ये वाली एक स्ट्रेटजी लगाई। फिर एक मैंने स्टॉक स्क्वायर ऑफ किया, एक सेफ पुट सेल करी, एक सेफ कॉल सेल करी, फिर मैंने आठ नई बार कैश सेगमेंट में ख़रीदारी करी, तो और एक स्टॉक तो मैंने बताया आपको बेच दिया, जिसके चलते मेरा इतना प्रॉफिट था। तो भैया ये थी सारी आज की दास्तां। तो भैया मेरा मामला सिंपल है, मैं ना तो बुल बन के चलता हूँ ना बेयर बन के, मैं ईगल बन के चलता हूँ। मेरा गाना साफ है, gone are bulls gone are bears, eagle is the winner, let's be clear. यानी ईगल बन के चलता हूँ, और ईगल का काम ये होता है मौके के हिसाब से, वो ना तो बुल है तेजी तेजी देखता है, ना बेयर है मंदी मंदी देखता है, वो बैलेंस होकर चलता है, जहाँ मौका मिलता है हवा में उड़ता रहता है, जहाँ मौका मिलता है, मंदी में मिलता है मंदी का फ़ायदा उठाता है, हवा में तेज़ी मिलती है तेज़ी का फ़ायदा उठाता है। यानी कहने का मतलब होता है रिस्क मैनेजमेंट, कैश मैनेजमेंट के हिसाब से हर माहौल में प्रभु के आशीर्वाद से, प्रभु की कृपा से और आप लोगों की शुभकामनाओं से अपने हिस्से का दाना पानी निकाल लेता है। अगर आप भी ये सब चीज़ें सीखना चाहें, रिस्क मैनेजमेंट, कैश मैनेजमेंट, मैं कोई टिप नहीं देता हूँ साहब, टिप के लिए मेरे पास कभी मत आइएगा, जिसने ली टिप उसकी हुई टिप। मेरे से कोई पूछता भी, कहता हूँ भैया आप अपने रिस्क एपेटाइट के हिसाब से ट्रेड करो, मेरा काम आपको वीडियोस से कॉन्सेप्ट समझाना है, डेमो से रिस्क मैनेजमेंट, कैश मैनेजमेंट समझाना है, किस तरह से नुकसान हो जाते हैं ये दिखाना है, किस तरह से प्रॉफिट हो जाते हैं ये दिखाना है, कैसे फंसते हैं तो किस तरह की, मतलब कई तरह के काम मैं करता रहता हूँ। आजकल तो बहुत ज़्यादा काम कर रहा हूँ, मतलब नाना प्रकार की स्ट्रेटजीज लगा रहा हूँ। बच्चे भी देखते हैं, पूछते हैं कि सर क्या क्या भाई सब चल रहा है, लेकिन मैं कोई टिप नहीं देता। ये मेरी बड़ी क्लियर आपको है। मुझसे कभी पूछोगे भी तो एक ही स्ट्रेट जवाब होता है मेरा, मेरी टीम का, भाई जिसने ली टिप उसकी हुई डिप, हम कोई टिप नहीं देते हैं। आप सीखिए, कोई ट्रेड मत करिए सीखते वक्त, जब परफेक्ट हो जाए, अपने रिस्क एपेटाइट को समझ जाएं, तब अपने हिसाब से ट्रेड करें। और अगर उसमें आपको रिस्क एपेटाइट समझ नहीं आता तो किसी फाइनेंशियल एडवाइज़र की हेल्प लें। अगर आपको मेरा स्टूडेंट बनना है व्हाट्सएप पे तो सत्तर ग्यारह तीन सौ तेईस जीरो सतहत्तर यानी seventy eleven three twenty three zero double seven पर मेरी टीम को कॉल करिए। DMAT Account खुलवाना तो यहाँ ही पर मेरी टीम को कॉल करके आप पूरी सहायता ले सकते हैं, या यूट्यूब पे मेंबरशिप सेक्शन में जाकर भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा हमारे ढेरों कोर्स हैं जो आप खरीद सकते हैं। इसी के साथ साथ bye bye, God bless you, happy investing, और आप stock market के बेताज बादशाह बने।